ओके सो नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आपसे भी लोग उमीद करता हूं बहुत बढ़िया होंगे और आज के इस नए वीडियो में आपसे भी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है अचारे जी की नई वीडियो आ चुकी है और इसका टाइटल है प्रबोधन यानि एनलाइटन वाली है क्योंकि एनलाइटनमेंट जल्दी वाला मामला नहीं है इसमें पेशेंस चाहिए बहुत जादा पेशेंस चाहिए क्योंकि इसमें सिर्फ समझना है पाने को कुछ है नहीं ये पहले से ही पाईवी चीज है सिर्फ आदमी को ये समझ में नहीं आता कि उसके पास ये है कैसे इसमें कुछ पाना है नहीं और इसे समझने के लिए बहुत patience चाहिए इस बोध के लिए बहुत patience चाहिए तो देखते हैं आचारी जी इसके उपर क्या बोलते हैं और जैसा की मैं हमेशा करता हूँ बीच बीच में मैं भी अपने व्यूज आप लोग के साथ शेर करता रहूंगा तो चली शुरू करते हैं त्री टू वण ओके सो एविगा अचारी जी आचारी जी मैं मैं फांडेशन से दो साल से जुड़ा हूं दो साल से वीडियो सुन रहूं देख रहूं काफी पश्रदा मिली मुझे अपने जीवन में काफी सुन्दर डिसिशन्स ले पाया मैं कॉर्परेट को ना बोलकर टीचिंग मैं आ पाया जो मुझे हमेशा से करना था दिसंबर द इमानदारी की बात है ये इसके बाद सिफ एक ही रास्ता है मतलब वेदान्त अचरेजी मैं वीडियो सुनता हूं आपके रिगुलरली और पिछले दो महने में नहीं सुनता है उसकी वजह भी क्लियर होगी थोड़ी तेर मैं मुझे यसा लगा कि मैं ये मैं समझ नहीं पा है वहीं वहीं वर्ड्स आ रहे हैं और जो क्यूंकि सुनते हैं हम कबीर के वचन कृष्ण मुर्ति जिस तरफ इशारा करते हैं सेंट्स और स्क्रिप्चर्स ऐसे लगता है मैं तो वह समझ ही नहीं पा रहा हूं मैं तो वहां पहुंच ही नहीं रहा हूं एक इंपेशन सीध सीधी बात जिसके वज़े से मुझे बहुत फ्रस्ट्रेशन और बहुत कन्फ्यूजन हो रहा है इतना फ्रस्ट्रेशन कन्फ्यूजन कि मैं कहीं फोकस नहीं कर पा रहा हूं मैं अपने काम में बुरा परफॉर्म कर रहा हूं एक चीज बताओ जैसे कौन सी एक चीज किरी तो कबीर भजन सुनता हूं रोता भी हूं और फिर मुझे समझ में आता कितना फेक है मेरा रोना मैं तो खुद के लिए ही रो रहा हूं कितना ठीक है बात सुनी खुद के लिए भी रो दिये उसमें उमीद क्या है कि कहीं पहुंचना है पर मैं पहुंच नहीं बारा प्रॉब्लम है कि इनलाइटनमेंट कोई जगे है जहां पहुंचना है या बोध कोई जगे है जहां पहुंचना है तुम्हें कैसे पता कि कहीं पहुंचना है वो सकता है कहीं पहुंचना होई न क्यूंकि वो सकता है कहीं जाना होई न खड़े-खड़े ही का हो जाए जिसे ल हम जिनका अभ्यास करते हैं जिनके वचनों का अभ्यास करते हैं अरे बाबा कहीं पहुंचना है यह जिद तो उसकी होती है ना जो तुम हो अभी जो तुम हो अभी उसे तो कुछ पहुंचना है कहीं ना कहीं दुनिया में हर आदमी कहीं पहुंचने कोई तैयार है उसके अभी पहुचना ही चाहता है, तभी सड़क पर है, किसी को अपने करियर में कहीं पहुचना है, दंदे में पहुचना है, अपने विखते कर जी और कहीं पहुचना है, सब को पहुचना है, जिसको पहुचना है, जो ये इच्छा रखता है कि पहुचना है, मैं बदल जाओ, मै इस दुनिया में पहुंच कुछ पा लूँ, वो तो वही है ना जो तुम हो, तो तुमको वही बने रहना है जो तुम हो, तो पहुंचने की जित किस लिए फिर? आजयरेच में वीडियो देखता हूं, पर ऐसा फिल होता है कि मैं एक कन्फेशन यह है कि पिछले दो मेहनों मैं इतना कन्फेशन और फ्रस्टेट हो गया था, कि मैंने देखना ही छोड़ दिया था इसमें कोई पुराई नहीं है, पीच पीच में छोड़न दो देखना हूँ सब कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब भी देखो, तो समझो तो सही कि मूल बात कही क्या जा रही है आज्डे जो है उसके साथ रहो, कुछ अदर मत चाहो कोई अलग इच्छा मत create करो क्योंकि वही इच्छा conflict create करती है और यही इस आदमी के साथ हो रहा है इसकी frustration की वज़े क्या है कि ये कुछ अधर चाह रहा है कोई और चीज चाह रहा है दियदर्धनेस जिसको कृष्णमूर्ती किसी आदमी नहीं बोला था वो बोलते हैं कई बार दियदर्धनेस की बात करते है वो अधर्धनेस क्या है कि जो है उससे हटके तुम कुछ और इच्छा बना रहे है जो है उसके साथ जीने को तयार नहीं तो conflict create होता और उससे frustration create उगती है मैं तो इतना बोला है कि वो सब कुछ देखा जा भी नहीं सकता अभी उस तेर वो बैठके हिसाब लगा रहे थे कि अगर कोई व्यक्ति प्रते दिन एक घंटे भी देखे तो उसको तीस साल लग जाएंगे देखने में जो आज तक बोला गया है तो मैं याग्रह क्यों करूँगा, कैसे करूँगा? कि देखते य रहो, देखते ही रहो बात मातरा या संख्या की नहीं है बात गहराई की है कुल हमारा उदेश ये इतना है कि हमको दुखदर्द में नहीं जीना भाई यही ना? सीधा सिंपल यही है और तो कुछ नहीं पहाड चडदना तो अढ़ार जदना नहीं है नहीं है नहीं है नहीं मझा अध्यात्मका एक सुत्रीय उद्देश होता है क्या? दुख से कश्ट से सफरिंग से मुक्ति और तो कुछ भी नहीं फिर आगे हम कहते हैं कि सफरिंग और सफरर एक ही चीज के दो नाम है दुख और सफरिंग और सफरर जिसे कृष्ण मूर्ती बोलता है observer is de-observed इसे ये बोल रहे हैं आचारे जी बोल रहे हैं सफरिंग और सफरर दुख और दुख पाने वाला दोनों एक ही है अलग अलग नहीं है जैसे observer दृष्टा ही दृष्च है कृष्ण मूर्ती की भाषा में दुख ही एक ही है माने जो मैं हूँ वही मेरा दुख है अभी नॉर्मल आदमी यह मानने चलाएं यह उसका ऐसा मानना है कि दुख कोई अलग चीज है और मैं दुख से कुछ अलग हूँ दुख कोई अलग चीज है और मैं दुख भोगने वाला हूँ पर असल में दुख और दुख भोगने वाला कुछ नहीं कहा जे कृष्ण मूर्ती ने सिर्फ इतना कहा है कि जस्ट बी वट इस जो है उसके साथ रहो और तुम यह देख लोगे कि द्रिश्टा ही द्रिश्य है दुख भोगने वाला और दुख दुनों अचारह प्रशांत उसे उसे ही बोलते हैं matter तुस्ट से मुक्ति चाहते हो नो नो जो मैं तो बना रहा हूं रोग हट जाए वही आप चाह रहे हो आप बने रहोगे तो रोग कैसे हटेगा तारी कंथी नहीं पर क्रियेट उत्ती है आदमी के अंदर कॉर्पोरेट छोड़के आ गए लेकिन कॉर्पोरेट में जो चाहत होती है कहीं पहुंच जाने की कुछ बनने क कि एक विकमिंग की जो चाहत होती एक विकम संथिंग उचाहत आप अध्यातमे भी ले एकश स्पार चाहते हैं को अब भी कुछ बनना चाहपे उप तो आप दोग हु जो आप हो और अगर आप वही हो जो आप हो, तो रोगी ही रोग है, अगर रोगी बचा हुआ है तो रोग भी बचा रहेगा, रोग कैसे मिटेगा, पहले आप वो थे जिसे कुछ बनना था, अब वो हो जाओ जिसे कुछ नहीं बनना, इस दुनिया में एक चीज से दूसरी चीज बनके क्या मिल जाना है कुछ नहीं बनना जो कुछ बना बैठा हूं उसी से तो मुक्त चाहिए कुछ अब अतिरिक्त नहीं बनना है का मतलब क्या है कोई नई इच्छा पैदा नहीं करनी है इसका मतलब यह है कोई opposite क्योंकि इच्छा हमेशा opposite की होती है जो है उसके विपरीत की इच इच्छा होती है मिश्या इच्छा ही विपरीत है उसे वह बोल रहे हैं कि कुछ और नहीं बनना है जो है वो ठीक है उसी में ही जीएंगे मुक्ति मांग रहे हैं भाई पहनावा चड़ावा कुर्ता पजामा ये थोड़ी कर रहे हैं कि और कुछ बन जाएं अध्यात्म है अपने सब आवरणों से निर्वस्त्र हो जाना बिलकुल उपर अपने जितने भी छिलके खोल चड़ा रखे हैं सब उतार देना ये है अध्यात्म कुछ और नहीं बनना है ये देखना है बस कि जो बन गए है उसमें ही कितनी सच्चा ही है तो जल्दबाजी किस बात की मचा रहे हो और ये नहीं देख रहे हो कि तुम जो जल्दबाजी मचा रहे हो वो तो सड़क पे चलता आमादी मचा रहा है तो तुम अलग कैसे हुए यह जल्दबाजी से लाइटन हो जाओ उसकी जल्दी है कि जल्दी से प्याज खरी देले घर में मटन बनेगा आज डाट पढ़नी शुरू हो चुकी है दोनों का आग्रह तो यही है कि मैं कुछ हो जाओं या मुझे कुछ मिल जाए छोड़ दो कोहीं नहीं पहुंचना है कि प्रोजेक्ट पर थोड़ी लगे हुए हो मिशन अनलाइटनमेंट कुछ नहीं है शांत सहज बाते हैं कभीर भजन सुनके आँखों में आसू आ गए तो उसमें कोई चीरफाल की जरूरत नहीं कि आसू क्यों आ गए क्या मैं अपने क्या मैं पडोसी के लिए रो रहा हूं कि मैं सड़े कुट्टे के लिए रो रहा हूं मैं किसके लिए रो रहा हूं अले उन्होंने एक बात कही तुमारी आखें भराई हो गया अगोसर हो अच्छा जी ऐसे इच्छा होती है कि ऐसा माइंड में एजेंट बना के रखा है जो अब्जर्वेशन निश्पक्ष होना चाहिए न अब्जर्वेशन परपसफुल नहीं हो सकता सोदेश ये अवलोकन करोगे तो मारे जाओगे जो तुम खुद को देखते ओ, सेल्फ अब्जर्वेशन है वो परपसलेस होना चाहिए उसमें निश्पक्षता होनी चाहिए शकाम नहीं होना चाहिए उसमें कोई कामना नहीं छुपी होनी चाहिए बस देख लिया बस देखना हमने देख लिया ऐसा हुआ है पर देखने से कोई लाब भी तो हो को लाब वगारा सोचना हमारा काम नहीं है हमने क्या किया लाब की बाद आपकी ग्रीड करती है जब भी आप यह बोल रहे हो ना कि कुछ मिल जाए इस से इस observation से कुछ मिल जाए फिर आप ग्रीड के आ कि लाव यहा लालच के लेजर लाट मरसे जार्व निग बस देख लेकंगे आप बात कर रहे हो इसको बलते थे चॉइसलिस घइतक कि लिए परशान है यह आज एज मुझेस लगधा मैं मैं संध्नी बागं तो समझ कुछ ने गुई कोशिस कर flouruk समजने की ऎचारी जी भी सको यही समझाने की कोशिश कर ECM समज मत इस बस जो है उसके साथ rather वियोट समझे की इच्छा ये समझना भी क्या है ये एक इच्छा एह अपोजिट इच्छ वन्यों गोव वो ही बेचेनी क्रियेट कर रही है, वो ही फ्रस्टेशन कर रही है इस आदमी के अंदर, छोड़ दे समझने को कुछ है नहीं, छोड़ दे भिया, जूट प्रत्यक्षा है, सच कोई ऐसी चीज नहीं इसको समझ सको, तो समझने में इतनी गुथी कहाँ है, जो जिसको आप जूट बोलते हैं, जो संसार का प्राकृतिक चक्र है, वो तो सामने ही है, जो चल रहा है उसको देख लो, उसमें कहां तुम फस रहे हो कि बड़ी कोई गहरी जटिल बात समझ में नहीं आ रही है, उसमें कोई जटिलता होना होती है, यहां से वहां पहुँच जाएं, सबको बड़ा बनना है, सबको सम्मान चाहिए, इसमें समझने ही क्या बात है, ऐसा तो है ही सामने, और इससे हट करके, इसके अतिरिक्त, प्रकृतिके विधान में और कुछ होता नहीं, यही तो सब चलता रहता है न, यही च ऐसा डर बना रहता है कि मैं ऐसे ही मर जाओंगा और कुछ मैंने, तो हो सकता है, ऐसे ही मर जाओ उसमें क्या है, मर जाओ तो दिक्कत है, तो ही सकता है, अब बहार निकलो, मर जाओ, बिलकुल हो सकता है, मैं बैठा हूँ यह उपर यही मेर उपर गिर पड़े मर जाओ, बि मिशन इंपॉसिबल प्रोजेक्ट चला रखाया है छोड़ दो प्रोजेक्ट बिल्कों एक दम खाथम कर दो टर्मिनेट करो मिशन इंपॉसिबल को कुछ है यह पाने को सीरियसली कुछ है नहीं क्यूंकि आचार जी बतो इसके वजे से मैं जो चीजे एंजॉय करता हूं वह इंजॉय नहीं कर रहा हूं मैं मुवीज इंदिये तुम करो यार मौज करो एक लना यार मुवीज देखने में क्या है प्रणामा चार जी आपकी वीडियो में काफी दिन उस चे चे मैने से एक साल से सुन रहा हूं उससे काफी मुझे मदद दी हुई आपने प्रेम के बार हम प्रेम कैसे इंकल्केट करें अभी बताया ना कि किसी काम में अगर गहरे जाना चाहते हो तो पहले उसके नस्दीक जाओ अकैडमिक्स अगर कोई ऐसी चीज है जो तुम्हें दूसरों ने सौप दी है कि इतनी किताबे लाके कोई दे गया है तुम्हारे सर पे कि ये तो पढ़नी ही होती है ये सेवेस्टर है ये तो क्लियर करना ही होता है तो तो तुम्हें प्रेम नहीं हो पाएगा सबसे पहले स्पष्टता जागरत करो मुझे पढ़ना ही क्यों इन किताबों से मिलके आ जाएगा इनका महत्तों क्या है वास्ताव में पहला सवाल ये होना चाहिए मैं ये कर क्यों रहा हूं जब ये स्पष्ट हो जाएगा क्यों कर रहा हूं तो प्रेम अगर उससे होना चाहिए तो हो तो जीवन में जो भी व्यवार हम करते है तो ہम आगे वाले से उमदिर रखते हैं कि वो गार किसली कि सायता कर रहे हैं तो सायता के प्राति वह इमांदर रहे हैं उमीद करते हैं लेकिन मैं अपने जीवन में जिसकी साहता किया हूँ, मेरे साथ हुआ है कि एक दोस्त मेरे बास था तो मैंने उसने मुझे बोला कि मतलब मेरी माताजी जो है उनको कैंसर हो गया यह सब तो मैंने उनकी बात मान ली और करुणा आवश में उनको पचास अजार रुपे दे दि कि उन्होंने जो है वो नशे में वो सब पैसा उड़ा दिया तो मुझे मतलब अंदर से बट निराशा हुए कि मैं मतलब दोका खा गया तो यह उमीद जो है मैं खतम नहीं कर बाता हूँ बहले किसी की साहता भी कर रहा हूँ या अपने जो स्वार्त के वश कोई वेभार कर तो उस उमीद के वज़े से मतलब टूटने की वज़े से बहुत निराशा होती है कि यह तो दिखो जब तक हमकार इपने आप में ही यकीन करेगा उसका अपनी अपूर्णता में भी पूरा यकीन रहेगा और जो अपनी अपूर्णता में यकीन रखता है मानिए अपने मैं अधूरा हूँ, दुनिया से कोई ऐसी चीज मिल जाएगी, जो मुझे पूरी कर देगी, इसी का नाम उमीद है, मैं अधूरा हूँ, और मेरे चारो तरफ ये दुनिया है, इतनी बड़ी, जरूर इसमें ऐसी चीजे होंगी, जो मेरे अधूरेपन को पूरा कर देंगी, इ जब तक तुम अहंकार बने हुए हो, अपने आपको अधूरा तुम्हें मानना पड़ेगा, ये मजबूरी रहेगी, मानना पड़ेगा, तुम क्या हो, ये जानने के लिए जो अपने आपको पहले मानते हो, उसको काटना शुरू करो, किसी को तुमने पैसा दिया, तुमार अमीद रहेगी, पहली बात तो पैसा लोटा दे, और दूसरी बात, थोड़ा शुक्रिया बोल दे, थोड़ा नुग्रा दिखा दे, ये आंतरिक खोखलेपन की और इशारा करती ये बात, मैं पैसा देखे भी उस पर आश्रित हूँ, पहली बात तुमेने इसको पैसा दिय दूसरी बात, अब मैं भिखारी बनाओं उसके सामने, सूचो, हमने उसको पैसा दी और भिखारी पी हमें, और भी क्या मांग रहे हैं उससे, क्या मांग रहे हैं, अपना पैसा दो मांगी रहे हैं, और भी कुछ मांग रहे हैं, हाँ, कि कृतक गिता थोड़ी दिखा दे, थोड़ा सम्मान बता दे, इतनी अजीब बात है, पैसा भी मैं दो, बिखारी भी मैं बनूँ, पैले पैसा दे रहा हूं फिर कहा हूं भाई भाई, थोड़ा सा एक बार, थेंक्यू बोल दे प्लीज भाई, इतनी अजीब बात है ना, तो जैसे तुम देखते चलोगे कि भीत क्या बने बैठे हो, वैसे वैसे बनने का मन नहीं रहेगा फिर, को यह बनना तो बेकारी की बात, पैसा भी दे रहा हूं, बिखारी बन रहा हूं, इसमें क्या मिला मुझे, जैसे यह पश्टता आती है भीतरी वैसे ही भीतर का कचर आदमी त्यागता चलता है, फिर उमीद ऐसी हो कि उसमें मेरा स्वार्थ ना हो, मैं सामने वाले से इसा नहीं होता, ऐसा कुछ नहीं होता, जहां अपना स्वार्थ नहीं होता, वहां स्वायम को चोट नहीं लगती, चिंता मत करो, अगर चोट लग रही है, तो यह गुमान करना बंद करो कि निस्वार्थ मदद कर यह घुद स्वार्थ है। उसमें चुपा हुआ स lead था। पर कोई नेंतरण नहीं रखना चाहते कि वह कैसां इस्तेमाल करेगा। बता देता हूं जो व्यक्ति सही देता है वो सही पात्र को भी देता है पर चुकि अभी भीतरी इस पश्टता नहीं है मैं कौन हूं नहीं जानते तो तुम ये भी नहीं जानते हो कि तुम्हारे दान का ये तुम्हारी सहायता का सही हकदार कौन है अगर सही हकदार को दिया ज कई-अध मी पुचन वैला भी यह जानता था कि यह अद्मी इसका कुछ गरबण इस्तमाल करेगा इसके मंन के अंदर emerged con just गलत इस पैसे का ओडर सबॉब एज जाता है तो हैं तुए पूचने की जरूरत नहीं बच्चती कि मैंने तुम्हें जो दिया था तुम्हें उसका क्या किया तुम्हें अभी यह ज़रूरत बची हुई है तुम्हें ज़रूरत इसी लिए बची हुई है क्योंकि तुम अभी जानते ही नहीं कि तुम्हारे पैसे का वास्तवे एक अधिकारी कौन था क्योंकि तुम स्वैम को नहीं जानते सारी समस्य आए घूम फिर करके एक ही जगह आ जाती है आत्मग्यान उसको ही आगे बढ़ाओ ठीक है यह मैंने थोड़ा एक्सपेक्ट नहीं किया था कि एक ही वीडियो के अंदर तीन चार लोग सवाल पूछ लेंगे क्योंकि यूजवली आचारे जी एक ही सवाल को काफी लंबा लंबा ले जाते हैं क्योंकि वह आराम से किसी भी किसी भी प्रशन का उत्तर बहुत आराम से दे तीन तो थे ही ओके तो क्या करें अब इस वीडियो को यही पर एंड करते हैं काफी लंबा हो चुका है यह वीडियो और मुझे पहले वाले के उपर जादा इंटरेस्ट था क्योंकि वह सादनी की परेशानी यही थी कि वह जल्दी से जल्दी enlightenment पाना चाहरा है मुक्ती पान मुक्ती एंलाइटनमेंट की बात नहीं करते हैं मुक्ती की बात करते हैं वह जल्दी से जल्दी मुक्ती पाना चाहरा है और यह लालच है और यह लालच का खेल नहीं है क्योंकि पाने को कुछ है ही नहीं और लालच तो पाना चाहता है और जादा दुख में पड़ता है वो यह समझता ही नहीं है कि बस रुक जाना है और जो है उसके साथ ठैर जाना है यही कृष्णमूर्ती का संदेश है और यही अचार प्रशांत का संदेश भी है इसी के साथ आज के इस वीडियो को यही पर करते हैं समाप्त अगर आप लोगों को यह रियक्शन पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ शेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए मैं चलता हूँ मैं मिलूँगा आप लोगों से अगले वीडियो में तब तक के लिए थैंकियो सो मिच फूर वाचिंग और आल सी यू नेक्स टाइम बाई